ओडियो जम्ट देजभर में गोरक्षा के नाम पर की जा रही मॉब लेंचिंग और फिर एक वर्ग विशेश समुदाय द्वारा किया जा रहा विरूल प्रदर्शन के चलते देजभर में राजक्ता का माहूल बन गया है वही मद्यप्रदेश के अंदौर में सर्वधर्म के लोगों ने एक कारिक्रम आयजित कर मॉब लेंचिंग के खिलाफ सक्त कारवाई करने की मांग की पिछले महिने चोरी के आरोप पे तबरेज अंसारी की पिटाई कर दी गई थी जिसके बाद उसकी मौत हो गई थी इस मामले ने काफी तूल पकड़ लिया जिसके चलते तबरेज अंसारी की मौत को कई जगह जातिवाद के रूप में देखा जा रहा है इसी से प्रभावित होकर अंदौर के शेतर राजवारा में कई सामाजी के संगठनों ने मिलकर एक कारिक्रम आयजित किया है इस कारिक्रम का में एजेंडा सुजातिवाद की आड़ में हो रही मौब लिंचिंग को रोकना है कारिक्रम 2000 से ज़ादा लोक शामिन हुए जहां सभी एक सुर्वर देश में बढ़ती मौब लिंचिंग की घटना उपर चिंता जताते हुए सरकार से ठोसकादम उठाने की मांकी जहां मौब लिंचिंग को लेकर यहां के सामाजी का संसाओं ने एक कारेक्रम रखा है जहां मौब लिंचिंग में धर्म से बढ़कर इंसानियत को पहल दी गई है चली यहां मिलते है यहां के इस्लामिक गुरू अब्दल हमीद जी सर जानते है यह कारेक्रम क्या एजेंडा है मेरा नाम अब्दल हमीद मदनी है हम यहां पर राजबारा शेत्र में इसलिए जमा हुए हैं आप देख रहे हैं हमारे पूरे मुलक के अंदर भारत के अंदर जगे जगे बेगुनाओं पर जल्म हो रहा है बेगुनाओं को पकड़ा जाता है उन्हें जूटा इल्जाम लगा कर मारा जाता है और उनसे नारे लगवाए जाते है एक खास स्पेशल मजब के कहीं जैश श्री राम के नारे लगवा कर उने मारा जाता है और मारने वाले उसकी वीडियो भी बनाते हैं इसे बिगार कर बिगार दिया जाएगा फसाद प्रिदा कर दिया जाएगा तो कि आज हम देखते हैं कि एक आदमी में इपनी स्विश के अंदर भी यही बात कहीं कि आज हम देखते हैं कि एक आदमी जल्म करता है किसी बेगुना को मारता है और मारने के बाद एपनी खुद क वीडियो खुद शेयर करता है, पेस्बुक पर डालता है, अलग अलग सोशल मीडिया पर उसको वाइरल करता है, यानि वो ये बताना चाहता है, कि जल्म में सारी दुनिया मेरे साथ है, कोई मेरे खिलाफ नहीं है, हकुमत मेरे साथ है, पुलिस मेरे साथ है, मुझे किसी का ड जमा हुएं, कि हम अपनी बाद हुकुमत तक पहुचाएं, गवर्मेंट तक पहुचाएं, कि इन जालिमों को पकड़ो, इन जालिमों को एसी सजा दो, कि सारी दुनिया को ये बदा चले, कि ये मुल्क हिंदुस्तान, ये मुल्क भारत, कभी भी जुम को वरदाश्ट नहीं क करता है, बेगुनाओं को मारने पर वरदाश्ट नहीं करता है, इनके पर कड़ी कारवाई की जा, इसी किलिए हम समया पर जमा हुए हैं, संस्ता हैं, रुकांकन है, अल्माइटी वेलफेर सोसाइटी है, और राश्टी एक्ता मंच है, साथ में कहीं सारी संस्ता हैं, जो इस इस चाल रही है, हम इसका खात्मा चाहते हैं, कि जालिमों को जो इस तरही के से बिल्कुल खुल कर रोल पर आ गए हैं, और उने किसी का डर नहीं उनके पर कारवाई की जाए, तर क्या ये कार्यक्रम सिर्फ इस्लामिक ओरियंटेर हैं, नहीं, यहां पर सभी सहर के सारे जि जागरुकता आएगी है, या क्या को बदलाव आएगा? एंदोर से कैमरामेंट भारत नर्वरी के साथ रक्षा यादों की रिपोट